हेलो, हाँ आवाज क्लियर आ रही है? ओके। हाँ, अब जरा ध्यान से सुनो सभी भविष्य के Nursing Officer, जो आप उच्च कोटि के Nursing Officer बनने जा रहे हो, उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने जो अभी मेडिकल कॉलेज बने हैं, जिसके अंदर मेडिकल कॉलेज के अंदर अगर अपने बात करें तो एक तो कौन सा है महेंद्रगढ़ के अंदर, ठीक, और दूसरा जींद वाला और तीसरा है भिवानी वाला। इन जो मेडिकल कॉलेज की अभी पोस्टें क्रिएट हुई है और ये जल्दी से जल्दी अपने पास नोटिफिकेशन आ जाएगा कि क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एलिजिबिलिटी इनकी रहेगी। और यहाँ तक संभावना ये है कि ये जो पोस्टें हैं क्रिएट करने के बाद इनका जल्दी से जल्दी क्या होगा, वो अपनी पोस्टें फिल करेंगे। इसलिए इसके अंदर देखो कि अपने पास जो पोस्टें आएगी वो है साढ़े चार सौ। Nursing Officer की पोस्टें कितनी है? साढ़े चार सौ पोस्ट है Nursing Officer की, जिसके अंदर ये एलिजिबल जो अपना क्राइटेरिया रहता है हमेशा पीजीआई रोहतक का देख लें और DMER का देखें तो जीएनएम और पोस्ट बेसिक और जो बीएससी नर्सिंग है, बेसिक बीएससी नर्सिंग, ये सभी कैंडिडेट एलिजिबल इसके अंदर रहेंगे। और आज तक देखे हैं अपने प्रीवियस अगर देखें एग्जाम्स के अंदर तो कोई एक्सपीरियंस वगैरह भी ये नहीं मांगते हैं। और दूसरी बात ये चीज रहती है कि अब हरियाणा के अंदर सीईटी हो गया तो देखो इस नोटिफिकेशन के अंदर कहीं पे भी ऐसा नहीं डाला इन्होंने कि इसके लिए सीईटी जरूरी है या नहीं है। तो बस अपने इसके अंदर DMER का पैटर्न अगर देखें, पीछे भी रोहतक पीजी का जो पेपर लिया था, चार मेडिकल कॉलेज का पेपर लिया था, उसके अंदर भी ये रहा था कि पैंतालीस क्वेश्चन नर्सिंग के आगे, पच्चीस क्वेश्चन हरियाणा जीके के आगे, दस क्वेश्चन कंप्यूटर के आगे, और बाकी जो दस बच गए वो क्या करेंगे, ये दस बारह क्वेश्चन जो भी आएँगे अदर, तो वो मैथ या रीजनिंग के एक एक दो दो हिंदी इंग्लिश के ये क्वेश्चन आ जाएँगे। तो सबसे बड़ी बात ये है कि इसके अंदर जो पोस्टें इन्होंने दी है उनके अंदर अगर बात करें अपने कि कौन-कौन सी पोस्टें इन्होंने निकाली है तो और अपने लिए कौन सी पोस्टें इंपॉर्टेंट है, तो देखो अपने जो अभी ऑनलाइन के अंदर भी जो बैच चल रहा है उसके अंदर भी अपने रिकॉर्डेड लेक्चर है, प्लस में डेली अपने नए वीडियो डालते हैं जिसके अंदर एमसीक्यू का सॉल्यूशन होता है। तो ये सारी चीजें आपको आ, मैं जरूर प्रोवाइड करूँगा और पूरी टीम Singh Nursing Academy की आपको पूरा प्रोवाइड करेगी कंटेंट। लेकिन आपका काम ये है कि अच्छे से पढ़ो, जो जॉब कर रहे हैं और या जो जॉब नहीं कर रहे या नहीं आ सकते पढ़ने के लिए, तो देखो पढ़ना तो अपने को पड़ेगा, ये बात श्योर है। लेकिन चाहे आप दो घंटे भी क्यों ना पढ़ो, लेकिन पढ़ना जरूर, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी पोस्टें यहाँ पे मेडिकल कॉलेज की तरफ से जो निकली है, बहुत अच्छी पोस्ट है Nursing Officer की। और इन फ्यूचर इसके अंदर जैसे मान लो ये पहला बैच होगा, तो इस पहले बैच के अंदर ही जैसे नेक्स्ट बार जब ये पोस्टें क्रिएट करेंगे तो ये पहले बैच वाले सारे सीनियर Nursing Officer बन जाएँगे। क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट बैच ही है जो फिल करेंगे। तो इसके अंदर देखो Nursing Officer की पोस्टें हैं जो कितनी है, साढ़े चार सौ, चार सौ पचास पोस्टें हैं। एसएनओ की है तो भाई एसएनओ के लिए तो मैं क्या जिक्र करूँ, क्योंकि अपने तो अभी सारे जीएनएम और बीएससी करके अभी तो रोजगार की तरफ बढ़ रहे हैं, तो इन फ्यूचर आप एसएनओ भी बनोगे। और दूसरा इसके अंदर ओटी, ओटीए की थर्टी पोस्ट किसकी है, ओटीए की है। और उसके बाद अगर बात करें ईसीजी टेक्नीशियन की भी एक एक है, क्लियर। तो अपनी जो पोस्टें हैं वो मेन साढ़े चार सौ पोस्ट है, और ये बहुत जल्द ही जैसा लग रहा है संभावना पॉसिबिलिटी लग रही है, तो ये पेपर भी जल्दी जल्दी दो एक महीने के अंदर अंदर ये हो सकता है कंडक्ट करा दें। इसलिए आज ही लग जाओ हरियाणा जीके पढ़ने के साथ साथ नर्सिंग को मजबूत करो, क्योंकि नर्सिंग अपना मेन सब्जेक्ट है, उसके ऊपर फोकस करना अपने को बहुत जरूरी है। तो आपको पता है पीछे भी डीएमआर ने जो पेपर लिया था जिसके ऊपर वो केस वगैरह चल गया है और है, तो मेरे ख्याल से वो पोस्ट है, वो कोर्ट केस है, वो अपना डिसीजन जब कोर्ट देंगे तब होता रहेगा। लेकिन ये पोस्टें हैं, ये बहुत ही जल्द ये पेपर कंडक्ट करवाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आगे इलेक्शन वगैरह भी है, तो हो सकता है भी आगे जो भी है कोड ऑफ कंडक्ट वगैरह, आचार संहिता वगैरह लग जाए। तो अपना जो ऑनलाइन के अंदर जो बैच है वो स्टार्ट कर रखे हैं अपने, एक तो Nursing Officer के लिए और एक अपने कर रखा है ओटीए के लिए, एक इसके लिए कर रखा है ओटीए के लिए। और इसके अंदर सारी चीजें बेसिक बेसिक पढ़नी है अपने को, कोई एडवांस नहीं पढ़ना है, बिल्कुल बेसिक चीजें पढ़नी है, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन ही इसके अंदर पूछे जाएँगे। तो और भी इसके अंदर जो भी अपडेट मिलेगी आपको, तो उसके अंदर भी हम कोशिश करेंगे कि आपको अप टू डेट कर दें सभी को। और इसी के साथ अगर जिस बच्चे ने ऑनलाइन ज्वाइन करना है तो अपना SAFAL app के ऊपर पूरा का पूरा कोर्स है, बिल्कुल छोटे-छोटे वीडियो बनाए हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंटेंट के। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो, और राजेश सर जो मैनेज कर रहे हैं यहाँ पे उनसे भी आके डिस्कस कर सकते हो। और इसी के लिए अपने अभी जल्द टेस्ट सीरीज़ स्टार्ट करेंगे DMER का इसका दूसरा नोटिस आने के बाद अभी तो दस दिन से हो रहा है, लेकिन आगे ये कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी अपने हर सातवें दिन टेस्ट लिया जाए, जिसके अंदर पूरा का पूरा वो मिसलेनियस होगा, जिसके अंदर नर्सिंग भी आएगी, हरियाणा जीके भी आएगा, ठीक है भाई, और कंप्यूटर के भी क्वेश्चन डाले जाएँगे। तो इसके अंदर फार्म कब खुलेंगे, कब ये भरना स्टार्ट होगा, तो इसके अंदर अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, बहुत जल्द आ जाएगा और जैसे ही आएगा तो मैं तुरंत आपको नोटिफाई कर दूँगा। बस आप मन लगा के पढ़ो और कोशिश ये करो कि ये जो साढ़े चार सौ पोस्ट हैं, जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं, तो भाई हाथ से नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अच्छी सैलरी है और उस अच्छी सैलरी को पाने के लिए और एक उच्च कोटि का Nursing Officer बनने के लिए आपको पर डे मेहनत करनी पड़ेगी, तभी जाके आप सेलेक्ट होगे। उसके बाद कुछ इसके अंदर जैसे मान लो क्लर्क की पोस्ट है और है, ठीक है, तो उसके अंदर भी अपने ये कोशिश करेंगे कि वो भी क्लासें आपको हरियाणा जी के और मैथ रीजनिंग है वो भी इसी online प्लेटफॉर्म के ऊपर अपने अवेलेबल करवा दें। दूसरी बात, अभी अपने जो नेक्स्ट टेस्ट लेंगे, एक सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप बच्चों के लिए ये है कि 15 तारीख को अपने 15 अक्टूबर को अपने एक टेस्ट सीरीज स्टार्ट जो कर रखी है उसके अंदर बहुत अलग से पैटर्न करेंगे उसके अंदर, और वो सभी के लिए फ्री होगी। और मैं ये चाहता हूं कि जो भी बच्चे जॉब कर रहे हैं और है तो अकेडमी में जो आ सकते हैं वो आके ये टेस्ट जरूर दें। वो टेस्ट सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा और उस टेस्ट के अंदर जो टॉप टेन स्टूडेंट होंगे उनको आने वाले टाइम जो DMER का है या HSC का है, जो भी बैच होगा जो ज्वाइन करना चाहेंगे उनके लिए स्पेशल डिस्काउंट भी कुछ रखा है। तो वो डिस्काउंट क्या रहेगा, कितना रहेगा, वो अकेडमी में आके आप ऑफिस में आके सर से बात करके कर सकते हो। तो मेन मेरा मकसद यही था बताने का कि ये साढ़े चार सौ पोस्ट हैं। तो अभी काफी बच्चों के फोन आए कि सर फार्म कब स्टार्ट होंगे, और तो अभी फार्म वगैरह इनके कब स्टार्ट होंगे और क्या क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, ऐसा नोटिफिकेशन नहीं आया है। वो नोटिफिकेशन आते ही तुरंत मैं आपको अपडेट कर दूँगा। Thank you.